बीजेपी में नरेश अगरवाल की ओपनिंग बेहत खराब रही जया बच्चन पर दिये बयान से ही वो हिट विकेट हो गए सूत्रों से खबर है कि बीजेपी ने नरेश अगरवाल को नसीयत दी है कि वो बेवजह बयान बाजी न करे पार्टी लाइन का ध्यान रखे दिली में नरेश अगरवाल ने जया बच्चन पर दिये अपने विवाज़त बयान पर खेद जताया कर बीजेपी में शामल होने के बाद नरेश अगरवाल ने विवाज़त बयान दिया था जिस पर आज उन्होंने खेद जताया नरिश अगरवान समाजवादी पार्टी से बीजेपी में शामल हुए हैं वो कॉंग्रेस और बीएसपी में रह चुके हैं बीजेपी के अंदर ही नरिश अगरवान के वयान का तीखा विरोध हुआ इसलिए नरिश अगरवान ने डैमेज कंट्रोल की कोशिश की नरिश अगरवान ने कहा कि उनकी किसी बात से अगर किसी को दुख हुआ तो वो खेद व्यक्त करते हैं एक फिल्मों में डांस करते हैं अपना रोल करते हैं वो लोग उनके नाम पर हमारा किकट काटा गिया मैंने इसको भी बहुत उचिती सुझा कल मैंने जो जया बच्चेंजी के बारे हम कहा था उससे अगर किसी को कुछ कश्ट हुआ है तो मुझे खेद है कहीं पे भी जो भी महिला हैं गाम करते हैं इस देश में हैं सबकी इज़त समान तरीके से अच्छे तरीके से होनी चाहिए जया जी की जगा कोई अभी नेता होता तो उसके लिए तो कभी ये शब्द ने इस्तमान होते क्योंकि अभी नेता भी हमारी हिंदी फिल्मों में उतना ही नाच गाना करते हैं जितनी अभी नेतरी करती हैं बदल बदल करते रहते हैं सारी पार्टी गूमते हैं अपना फाइदा ने हैं तो पार्टी छोंके दूसरे पार्टी में खूद परते हैं ये मरत का पैचान है